गाइस, आप अपनी प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में इस तरह के स्ट्रक्चर का बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते होंगे ना। बिस्तर लगा दो, दही जमा दो, रोटी सेक दो, रोटी बेल दो, चाय बना दो, चाय छान दो, झाड़ू लगा दो, पोछा लगा दो, अदरक कूट दो, कपड़े धो दो, कपड़े निचोड़ दो, चादर झाड़ दो, चादर बिछा दो, बर्तन धो दो, सब्जी काट दो, सब्जी छौंक दो। ये सारे सेंटेंसेस, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, छोटे छोटे सेंटेंसेस है, लेकिन इनका यूज़ हम अपने डेली कॉन्वर्सेशन में हमेशा हिंदी में ही करते हैं, इंग्लिश में इसका यूज़ नहीं करते हैं। तो क्यों ना आज हम कुछ घर पे जो यूज़ करते हैं ये सारे स्ट्रक्चर्स, इसी का यूज़ इंग्लिश में करना सीख जाए। जो घर में हम हिंदी वाले सेंटेंसेस बोलते हैं वो क्यों ना हम अंग्रेजी में बोलना सीख जाए। तो सबसे पहले देखिए, मैं आप इसके स्ट्रक्चर्स तो बताऊंगी, साथ में आपको सेंटेंसेस कैसे फ्रेम करने हैं खुद से वो भी आपको क्लियर करवाने वाली हूँ। इसके लिए आपको टेंसेस मॉडल्स की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। तो फर्स्ट है हमारा बिस्तर लगा दो। अगर आपको बोलना हो बिस्तर लगा दो तो आप क्या बोलोगे? सिंपली आपको यूज़ करना है बिस्तर लगा दो, make the bed. Make the bed यानी कि बिस्तर लगा दो। अब इस तरह से बहुत सारे सेंटेंसेस बनाते हैं, जैसे कि अगर आपको बोलना हो अलग अलग टेंसेस के हिसाब से आप इसका यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं मैं बिस्तर लगा रही हूँ, अगर आपको बोलना हो मैं बिस्तर लगा रही हूँ तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे I am making, I am making the bed, I am making the bed, मैं बिस्तर लगा रही हूँ। इस तरह से आप भी बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो, जैसे कि मैंने बिस्तर लगा दिया तो आप क्या बोलोगे? I have made the bed. क्या बोलेंगे हम? हम बोलेंगे मैंने बिस्तर लगा दिया, आई मैंने बिस्तर लगा दिया है, I have made the bed. ठीक है, मैंने बिस्तर लगा दिया है, यानी कि ये अभी जस्ट ख़त्म हुआ ये काम, लेकिन अभी प्रेजेंट में ही चल रहा है, तो हम बोलेंगे I have made the bed. या फिर अगर आप पास्ट में बोलना चाहते हो कि मैंने बिस्तर लगा दिया तो आप बोलोगे I made the bed, I made the bed. तो इस तरह से अगर हम बात करें बिस्तर लगाने की तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे मेक the bed का। जैसे मैं बिस्तर लगाऊंगी, फ्यूचर की बात करें तो हम बोलेंगे I will make the bed. क्या तुम बिस्तर लगाओगे? Will you make the bed. मैं बिस्तर नहीं लगाऊंगी, I will not make the bed. Okay, तो इस तरह से आप नेगेटिव, इंट्रोगेटिव कई सारे सेंटेंसेस आप बना सकते हो। तो इसके कुछ सेंटेंसेस आप मुझे बनाकर कमेंट में ज़रूर चेक कराना, ये आपको खुद से बनाने, बस मैं आपको अभी सेंटेंसेस बनाने का तरीका बता रही हूँ। नेक्स्ट हमारा स्ट्रक्चर है दही जमा दो। अब हम कई बार ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं ना, दूध पड़े हुए हैं फ्रिज में, दूध पड़े हुए हैं, दही जमा दो, है ना। तो आप इसे इंग्लिश में कह सकते हो set the curd, set the curd यानी कि दही जमा दो। ओके, जैसे कि आप इस तरह से बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो। मैं दही जमा रही हूँ तो आप क्या बोलोगे? मैं दही जमा रही हूँ, I am Setting, I am setting the curd. अब बोलो मैम सेटिंग आपने कर दिया, गाइस सेटिंग ही होगा, ठीक है, I am setting the curd. या फिर अगर आप बोलोगे मैंने दही जमा, मैं दही जमाऊँगी, फ्यूचर, मैं दही जमाऊँगी, I will set the curd. तो इस तरह से आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो। क्या तुम दही जमा रहे हो, are you setting the curd. इस तरह से आप सेंटेंसेस बनाना, ठीक है। चलिए, आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए जो यहाँ पर वर्ब आप यूज़ करो ना उसके फॉर्म्स आपको पता होना चाहिए। फॉर्म्स आपको आएँगे तो आप कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हो। नेक्स्ट है रोटी सेक दो। रोटी सेकने की बात हो रही तो रो, रोटी सेक दो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे bake the chapati. Bake the chapati यानी कि रोटी सेक दो, बेक द चपाती। जैसे कि आ, मैं रोटी सेक आ, मैं रोटी सेक रही हूँ या मैंने रोटी सेक दिया है, ओके, अलग टेंस लेते हैं, मैंने रोटी सेक दिया है तो आप बोलोगे I have baked. Third, third form हमारा बेक्ड हो जाता है, ठीक है। I have baked the chapati, मैंने रोटी सेक दिया है, I have baked the chapati. इसी का नेगेटिव बनाते हैं, मैंने रोटी नहीं सेका है, ठीक है, मैंने रोटी नहीं सेका है, I have not baked the chapati. क्या तुमने रोटी सेका है, have you baked the chapati. इस तरह से आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए, ये तो बस आपको टेंसेस आएँगे ना तो आप इसके कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हो। नेक्स्ट है रोटी बेल दो। रोटी बेलने की बात हो रही है तो हम इसे क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे roll out the chapati, roll out the chapati, ठीक है। रोटी बेल दो, रोल आउट द चपाती। जैसे कि मैं रोटी बेल रही हूँ, क्या बोलोगे आप, मैं रोटी बेल रही हूँ, I am rolling. Role का फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगा, rolling. I am rolling out the chapati, I am rolling out the chapati. मैं रोटी से आ, मैं रोटी बेल रही हूँ, I am rolling out the chapati. या फिर मैंने मैंने रोटी बेल दिया, पास्ट की बात करें, मैंने रोटी बेल दिया तो आप क्या बोलोगे, आई रोल्ड। रोल का सेकेंड फॉर्म रोल्ड हो जाएगा, ईडी विद वर्ब, ओके। तो I rolled out the chapati. क्या क्या तुम रोटी सेकोगी, will you roll the chapati, इस will you roll out the chapati. इस तरह से आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो, ओके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारे। नेक्स्ट स्ट्रक्चर है चाय बना दो। ये तो काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। यहाँ पर जितने भी आपको स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ना, ये हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में अपने घर पे बोले जाने वाली ये सारे स्ट्रक्चर्स हैं, ओके। चाय बना दो तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे चाय बना दो, प्रिपेयर द टी. या फिर हम मेक द टी का भी यूज़ करते हैं, है ना, चाय बनाने के लिए मेक का भी यूज़ कर देते हैं, लेकिन प्रिपेयर का भी यूज़ कर सकते हैं। प्रिपेयर द टी यानी कि चाय बना दो। जैसे मैं चाय बना रही हूँ, आप क्या बोलोगे, मैं चाय बना रही हूँ, I am preparing the tea. क्या तुम चाय बनाओगे, will you prepare the tea. क्या तुम चाय नहीं बनाओगे, will you not prepare the tea. मैं चाय बनाऊँगी, I will prepare the tea, okay. तो इस तरह से आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो। Got it. नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, चाय छान दो। अभी चाय बना रहे थे, अब चाय छानने की भी तो बात आएगी, चाय बना के छान दो। चाय छान दो, हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे स्ट्रेन, स्ट्रेन द टी। चाय छान दो, strain the tea. I am straining the tea, मैं चाय छान रही हूँ। क्या तुमने चाय छाना है? प्रेजेंट परफेक्ट, क्या तुमने चाय छाना है? हाँ, have you strain the tea, ठीक है, स्ट्रेन्ड, ईडी लग जाएगा इसमें, ED with verb. Okay, next, झाड़ू लगा दो। झाड़ू लगा दो के लिए हम क्या यूज करते हैं? झाड़ू लगाने के लिए हम यूज करते हैं स्वीप, स्वीप द फ्लोर। झाड़ू लगा दो या फर्श पर झाड़ू लगा दो, sweep the floor. I am sweeping the floor, sweeping, I N G with verb. हाँ, अब स्वीप का सेकंड थर्ड फॉर्म आप जरा ध्यान दीजिएगा। स्वीप तो हमारा फर्स्ट फॉर्म। ज़्यादातर हमारे प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में ईडी विद वर्ब यानी कि रेगुलर वर्ब का यूज़ किया जाता है, लेकिन कई सारे छोटे-छोटे ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनमें हम इर्रेगुलर वर्ब को फॉलो करते हैं, जैसे स्वीप। इसका सेकेंड फॉर्म आप ईडी विद वर्ब नहीं होता है, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाता है स्वेप्ट, इर्रेगुलर वर्ब है, इसका थर्ड फॉर्म भी हो जाते हैं स्वेप्ट। फोर्थ फॉर्म हो जाती है हमारी स्वीपिंग एंड फिफ्थ फॉर्म हो जाते हैं हमारे स्वीप्स, ठीक है। तो ये हमारे इसके फॉर्म से। तो अगर आपको इसको पास्ट में बोलना है कि मैंने झाड़ू लगा दिया, तो हम क्या बोलेंगे? I swept, second form, I swept the floor. या मैंने झाड़ू लगा दिया है, I have swept the floor, मैं झाड़ू लगा रही हूँ, I am sweeping the floor. और मैं, अ, उसने झाड़ू लगा, उस, वह झाड़ू लगाता है, ही स्वेप्ट द फ्लोर। ओके, इस तरह से आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है पोछा लगा दो। अभी झाड़ू लगाने की बात हो रही थी, अभी पोछा लगाने की बात हो रही है, तो सिंपली इसे आप बोलोगे मोप अप, मोप अप। इसका भी second form mopped, double P E D हो जाता है। ओके, तो मैंने झाड़ू लगा दिया है, I have mopped the, I have mopped up. या फिर मैं झाड़ू लग, मैं पोछा लगा रही हूँ, तो आप क्या बोलोगे? आई एम मोपिंग अप। ठीक है, इस तरह से आप यूज कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब है अदरक कूट दो। ठीक है, अदरक कूट दो, तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे crush, crush the ginger, crush the ginger यानी कि अदरक कूट दो। मैं अदरक कूट रही हूँ, I am crushing the ginger, I N G with verb. और इसका second form ED with verb होते हैं, second and third form ED with verb होते हैं रेगुलर वर्ब। जैसे कि मैंने अदरक कूट दिया, पास्ट में मैंने अदरक कूट दिया, तो आप क्या बोलोगे? आई क्रश्ड द जिंजर। या फिर मैंने अदरक कूट दिया है, प्रेजेंट परफेक्ट, तो आप बोलोगे I have crushed the finger, I have crushed the ginger. Okay, next है कपड़े धो दो। कपड़े धोना ये तो बहुत ही ज़्यादा यूज़ है, हम, बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी भी है। वॉश द क्लोथ। देखिए ये इजी है, आप में से काफ़ी स्टूडेंट को इसमें से बहुत कुछ आता होगा, लेकिन क्या आप अपनी प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में इसका यूज़ करते हैं? यही तो हमारे अंदर ये बहुत बड़ी कमी हो जाती है कि हम जो चीज़ जानते हैं उसका भी यूज़ अपनी प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में नहीं करते हैं। यही मेन रीज़न होता है कि हम इंग्लिश बोल नहीं पाते हैं।
कई बार बहुत सारे स्टूडेंट ये बोलते हैं कि मैम हमें english के हर ग्रामर पता है, हर रूल्स हमें पता है कहाँ पर किसका यूज़ किया जाता है, फिर भी हम english नहीं बोल पाते हैं। तो गाइस खुद को पहले आप सुधारो, पहले खुद देखो कि क्यों हम english नहीं बोल पा रहे। अगर english grammar हम सीख रहे हैं तो फिर क्यों हम नहीं बोल पा रहे, क्योंकि हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं। जब जिस दिन जिस कॉन्सेप्ट को अगर आप सीखते हो, जैसे मान लो मैंने आज आपको टेंसेस सिखाया, तो उस टेंसेस को लेकर आप कम से कम तीन से चार दिन उस टेंसेस पे ही टिके रहो, उस टेंसेस के एग्जाम्पल्स को ट्रांसलेट करो, बोल बोल कर प्रैक्टिस करो, तीन चार दिन पूरा सिर्फ टेंसेस में ही लगे रहो, देखो आपको टेंसेस समझ में आ जाएगी। देखिए सिर्फ ग्रामर के रूल्स सीखने से आप english बोलना स्टार्ट नहीं कर पाओगे, उससे बोलना स्टार्ट करोगे, english बोलने से आती है, तो जब तक बोलोगे नहीं तब तक बोल नहीं पाओगे। इसीलिए अगर आपको पता है कि कपड़ा धो देने को वॉश बोलते हैं तो आप यूज करो, मैं कपड़ा धो रही हूँ, I am washing the cloth. क्या तुमने कपड़ा धोया है? Have you wash wash the cloth. क्या तुम कपड़ा धोगी? Will you wash the cloth. इस तरह से आप यूज कर सकते हो, ठीक है। खुद से बातें नहीं करोगे तब तक english नहीं बोल पाओगे। ओके, नेक्स्ट है कपड़े निचोड़ दो। अभी कपड़े धो रहे थे, अभी कपड़े निचोड़ दो। तो निचोड़ने को मैंने वर्ब्स में करवाया था, रिंग बोलते हैं। देखिए इसकी english में लिखा जाता है डब्ल्यू आर आई एन जी, तो रिंग इसे नहीं बोलेंगे, डब्ल्यू हमारा साइलेंट होता है, याद रखिएगा। जब भी डब्ल्यू के बाद आर आ जाता है ना तो ये साइलेंट वर्ड हो जाते हैं, डब्ल्यू साइलेंट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल रिंग, राइट, है ना, तो इसे हम क्या बोलते हैं, राइट बोलते हैं, वह राइट बोलते हैं क्या? नहीं बोलते ना। तो W और आर एक साथ अगर आपको देखने को मिलते हैं तो W की प्रोनाउंसिएशन नहीं की जाती है, साइलेंट हो जाता है, सिर्फ आर से इसकी प्रोनाउंसिएशन की जाती है, इसीलिए इसे रिंग बोलेंगे ना कि रिंग बोलेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। तो wring out, wring out clothes, कपड़े निचोड़ दो, रिंग आउट क्लोथ। मैं कपड़े निचोड़ रही हूँ, I am wringing, I N G with verb, I am wringing out the clothes. Okay, तो इस तरह से यूज कर सकते हो। चादर झाड़ दो, चादर झाड़ने के लिए हम यूज करते हैं फ्लिक वर्ड का, ठीक है। Flick the bed sheet, flick the bed sheet यानी कि चादर झाड़ दो, फ्लिक द बेड शीट। आप अगर बोल रहा हूँ मैं चादर झाड़ रही हूँ, I am flicking the bed sheet. Okay, next है चादर बिछा दो। अभी बिछाने की बात हो रही है तो बिछाने के लिए स्प्रेड वर्ड का यूज किया जाता है, spread the bed sheet, spread the bed sheet. चादर झाड़ दो तो हम बोलेंगे spread the bed sheet. Okay, जैसे मैं चादर झाड़ रही हूँ, I spreading the bed sheet. Next है बर्तन धो दो, ये तो बहुत इजी है। आप बोलोगे वॉश द डिशेज, नहीं, डू द डिशेज का यूज करो, डू द डिशेज का यूज करो, ठीक है। मैं बत, मैं बर्तन धो रही हूँ तो हम बोलेंगे I am doing the dishes, not I am washing the dishes. Okay, I am doing the dishes बोलना, ठीक है।
नेक्स्ट है सब्जी काट दो। सब्जी काटने को लोग हम क्या यूज़ करते हैं, चॉप वर्ड का यूज़ करते हैं, चॉप द वेजिटेबल्स। बहुत सारे स्टूडेंट्स कट का यूज़ करते हैं, तो गाइस कट का यूज़ ना करके आप यहाँ चॉप वर्ड का यूज़ कीजिएगा, क्योंकि वेजिटेबल्स काटने की बात करते हैं तो वहाँ पे चॉप वर्ड का यूज़ किया जाता है। I am chopping the vegetables, I have chopped the vegetables, have you chopped the vegetables, will you chop the vegetables, I will not, I will not chop the vegetables. ठीक है, इस तरह से बहुत सारे सेंटेंसेस इंग्लिश में बोलो। ओके, नेक्स्ट है जब सब्जी छौंक दो, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे season the veggie, season the veggie. सब्जी छौंक दो तो बोलेंगे सीजन द वेजी। मैं सब्जी छौंक रही हूँ, I am seasoning the veggie. I N G with verb होते हैं, ठीक है, I am seasoning the veggie. तो इस तरह से ये सारे वर्ड्स का हम अपनी प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में यूज करते हैं। अब आप एकदम देखिए, आपको इंग्लिश बोलना है, अगर आपने इस वीडियो को इसीलिए क्लिक किया है क्योंकि आप कुछ नया सीखकर इंग्लिश बोलना शुरुआत करोगे, तो गाइस आज इसे बोलना शुरू करो। बहुत टाइम हो गया आपको वीडियोस देखे हुए, अब तो बोलना शुरू करो। अब आपको क्या करनी है, यहाँ पर जितने भी वर्ड्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है, 16 वर्ड्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये 16 स्ट्रक्चर्स को लेकर ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगी, बस एक एक सेंटेंसेस, एक एक सेंटेंसेस ग्रामर के अकॉर्डिंग आप टेंसेस सीखे हो ना, टेंसेस के अकॉर्डिंग आप एक एक सेंटेंसेस फ्रेम करके मुझे कमेंट में चेक कराइएगा, ठीक है। अगर आपकी ग्रामर में कुछ मिस्टेक्स होती है, यानी कि आप उसे आपको ग्रामर सीखने की ज़रूरत है, अगर ग्रामर में ज़रा सा भी मिस्टेक नहीं होता यानी कि आपको बोलने की ज़रूरत है, आपकी ग्रामर क्लियर है, आपको बस बोलने की ज़रूरत है। ओके, तो आप इसका, इसकी सेंटेंसेस फ्रेम करके मुझे कमेंट में ज़रूर चेक कराइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, और एक बात हमेशा याद रखिएगा, इंग्लिश बोलने से आती है, तो बोलना शुरू करना है। ओके, तो अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट की भला हो सकता है, ठीक है। ये हमारे डेली कॉन्वर्सेशन वाले वर्ड्स है जो हम अपने घर में यूज़ करते हैं। जब तक हम घर में बोलना नहीं सीखेंगे, बाहर क्या बोलेंगे। ओके, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि रोज आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। I'll see you in the next video. Till then, bye bye, take care.